हेलो गाइस, भाई मेरा नाम अंकित। भाई यार मुझे कुछ टाइम पहले एक भाई ने कमेंट किया था कि भाई एक 12 वोल्ट की सप्लाई बना करके दिखाओ। तो friends आज की वीडियो उसी भाई के लिए होने वाली है। तो friends आज मैं यहाँ पर 12 वोल्ट की सप्लाई बना करके दिखाने वाला हूँ और वो भी बिल्कुल safe तरीके से। ऐसा नहीं है आपको शॉर्ट लग सकता है या कुछ भी, आपको 220 वोल्ट से डायरेक्ट 220 वोल्ट से 12 वोल्ट की आज मैं सप्लाई बना करके दिखाने वाला हूँ। तो इसमें कोई खर्चा भी ऐसा आपका कोई खास नहीं होगा, लेकिन 12 वोल्ट की जो सप्लाई वो 100% वर्क करेगी और काफ़ी ज़्यादा अच्छी सप्लाई होने वाली है। तो चलिए friends video start करते हैं और देखते हैं हमने हमको इस इस सप्लाई को बनाने के लिए किस किस चीज़ की ज़रूरत होगी और किस तरीके से हम इस सप्लाई को बनाएंगे। तो चलिए friends video start करते हैं। लेकिन यार वीडियो स्टार्ट करने से पहले यार जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि friends अभी मैं इस वीडियो के बाद नेक्स्ट वीडियो ट्राइपॉड के गिव अवे की वीडियो रखने वाला हूं। तो उस गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लेना अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो। और friends video अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना। आज की वीडियो का लाइक है मैं यहाँ पर 35 लाइक्स रख रहा हूँ, तो यार थोड़ा सा लाइक है मैंने यहाँ पर बढ़ा दिया है, 35 लाइक का यहाँ पर मैं आज टारगेट रख रहा हूँ। तो यार फटाफट से कंप्लीट कर देना, मुझे पता आप लोग कंप्लीट कर दोगे। तो चलिए friends video start करते हैं।
तो friends इसके लिए यहाँ पर हमको चाहिए होगा एक 12 वोल्ट का Transformer, मतलब बारह ज़ीरो बारह का, ठीक है। और friends इसमें आप तीन वायर इधर देख रहे हो और दो वायर जो है इधर की साइड आप लोग देख रहे होगे। तो इधर वाले जो वायर हैं वो डीसी सोर्स के लिए हैं और ये जो दो ब्लू कलर के हैं ये प्लस वायर है और ये नेगेटिव वायर है, और रेड वाले जो हैं वो एसी के लिए। और friends हमको यहाँ पर एक diode की ज़रूरत पड़ेगी, तो यहाँ पर diode हमको IN4007, ठीक है, यहाँ साइड में आपको नंबर दिख रहा होगा और Transformer रेट वगैरह सब अगर आप लोग परचेज़ करना चाहो तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा सभी चीज़ों के, तो वहाँ से जा कर के आप इनको परचेज़ कर लेना। और friends यहाँ पर हमको एक capacitor की ज़रूरत होगी सैंतालीस सौ वोल्ट, यानी कि four thousand seven hundred volt sorry microfarad और 25 वोल्ट्स, ठीक है। तो अभी friends हमको इनका diode का क्या करना है कि एक ब्रिज रेक्टिफायर बनाना है। ब्रिज रेक्टिफायर किस तरीके से बनेगा, तो friends आपको एक side silver colour की लाइन दिख रही होंगी और एक साइड ब्लैक ही है टोटल। तो सिल्वर दो diode लेना हमें और दोनों की सिल्वर लाइन को इस तरीके से मिला देना है। Friends video मैंने थोड़ी फास्ट बनाई है, अगर मैं स्लो बनाता तो friends video काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाती। और friends दो लेने हैं हमको diode और इनकी हमको ब्लैक साइड की, मतलब कि ब्लैक साइड जो टर्मिनल है उनको आपस में कनेक्ट कर देना और फिर हम इनको इस तरीके से या इस तरीके से, ठीक है, किसी भी तरीके से हम इनको कनेक्ट कर सकते हैं, कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि एक सिल्वर एक ब्लैक, इस तरीके से आप लोग देख सकते हो जहाँ मैं कनेक्ट कर रहा हूँ एक सिल्वर है और एक ब्लैक है। और इसी तरीके से friends दूसरी साइड है एक सिल्वर है और एक ब्लैक है। तो इस तरीके से हमको इनको कर लेना है आपस में कनेक्ट। तो कनेक्ट करना ईजी है। और friends अब यहाँ पर हम इन पे कर लेते हैं सोल्डरिंग, जिससे कि friends इसकी जो मतलब बार बार ये हिले नहीं। कभी कभी ऐसा होता है कि friends जो हमारा सर्किट होता है वो कभी कभी वर्क नहीं करता है, उसमें जो वायर वगैरह होते हैं वो हिल जाते हैं। तो यहाँ पर मैं सोल्डरिंग इसमें कर दूंगा जिससे कि इसमें कोई भी कभी भी दोबारा हम दोबारा हमको इसको खोलने की ज़रूरत ना पड़े। और यहाँ पर friends ये जो आप Helping Hand देख रहे हो ये मैंने खुद से बनाया हुआ है। इसकी वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ जा कर के आप इसको बना सकते हो। बहुत ही आसान है, पाँच मिनट में आपका ये बन करके रेडी हो जाएगा। और friends अब हमको लेना है यहाँ पर capacitor, ठीक है। capacitor को friends हमको क्या करना है कि जिधर सिल्वर लाइन है उधर पॉजिटिव और जिधर ब्लैक है उधर नेगेटिव इसके टर्मिनल को कनेक्ट करना है। तो इसकी जो छोटी लेग है और जिधर की साइड ये पट्टी होगी उधर तो friends ये माइनस होगा, और जिधर हमारा जो बिल्कुल प्लेन होगा और जिसकी लेग बड़ी होगी वो पॉजिटिव होगा। तो यहाँ पर हमको पॉजिटिव को सिल्वर और नेगेटिव को ब्लैक की तरफ यहाँ पर कनेक्ट करना है इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर जो इस तरीके से मैं इसको कनेक्ट यहाँ पर इस यहाँ पर कर दूंगा। नीचे की तरफ से आपको इसको नहीं करना है कनेक्ट, ऊपर की तरफ से करना है, ठीक है, जिससे कि friends connect करने में भी आसानी होगी और एक साइड रुक भी जाएगा। तो यहाँ पर इसको मैं यहाँ पर कनेक्ट कर दे रहा हूँ, पॉजिटिव की तरफ पॉजिटिव, नेगेटिव की तरफ नेगेटिव। Friends इसका आपको खासकर ध्यान रखना है कि पॉजिटिव की तरफ पॉजिटिव हो और नेगेटिव की तरफ नेगेटिव, वरना friends आपका जो सर्किट है या capacitor है वो ब्लास्ट भी हो सकता है, सर्किट ख़राब भी हो सकता है। इसलिए आपको इसका ज़रूर से ध्यान रखना होगा कि किधर की साइड हमारा पॉजिटिव और किधर नेगेटिव। मैंने आपको बता ही दिया friends, आप लोग यार video last तक देखा कीजिए, मैं video में सारी नॉलेज दे देता हूँ और फिर friends बाद में यार लोग कमेंट करके पूछते हैं कि भाई ये कैसे हो गया और ये कैसे हो गया। तो friends यहाँ पर हमने Transformer ले लिया है। अब friends ये दो पॉजिटिव वायर हैं, दोनों में से हम कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं। तो एक वायर को मैं यहाँ पर इसी तरीके से रख दूंगा, मतलब छोड़ दूंगा। अब friends हमको इसका जो पॉजिटिव पॉइंट है उसको हमको किधर की साइड भी लगा देना है, जो दो टर्मिनल इसके बचे हुए हैं सर्किट के, ठीक है। दो पे तो ये capacitor कनेक्ट हो गया और दो सर्किट दो पॉइंट अभी इसके जो है बचे हुए हैं टर्मिनल, तो इन दोनों पे हमको एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव जो है Transformer का जो डीसी सोर्स वाला है उसको हमको यहाँ पर लगा देना है, ठीक है। इस तरीके से हमने इसको लगा दिया, यहाँ पर दोनों को सोल्डरिंग कर देना अच्छे से। और friends अब हमको क्या करना है कि अब जो एक्स्ट्रा लेग इसकी बची हुई है इनको हम कट कर देंगे, एक्स्ट्रा लेग को, ठीक है। तो यहाँ पर एक्स्ट्रा लेग मैं यहाँ पर कट कर दे रहा हूँ, तो कटर की हेल्प से आप या प्लायर की हेल्प से कट कर सकते हो इसको ईजीली। अब friends हमको नेक्स्ट वर्क क्या करना होगा, नेक्स्ट वर्क हमको ये करना है कि हमको एक एलईडी लेनी है और यहाँ पर वन के का रेजिस्टेंस लेना है क्वार्टर वाट में। तो इसको friends हमको यहाँ पर कनेक्ट करना है। कनेक्ट कहाँ करना है, जिधर friends हमारा जो power supply आएगा, ठीक है, यानी कि capacitor के पॉजिटिव पर हमको जो रेजिस्टेंस वाला पॉइंट है, रेजिस्टेंस मैंने एलईडी के पॉजिटिव पॉइंट पर यहाँ पर कनेक्ट किया है। तो रेजिस्टेंस को मैं यहाँ पर कनेक्ट कर दूंगा जिधर हमने capacitor का पॉजिटिव यानी कि जिधर सिल्वर लाइन है उधर, ठीक है। तो friends इसका आपको खासकर ध्यान रखना है ब्रिज रेक्टिफायर में, यही है जो मेन है।
और friends जो नेगेटिव है उस, उसको हमको कनेक्ट कर देना है जिधर हमारा capacitor का नेगेटिव पॉइंट था उधर की साइड। तो यहाँ पर मैं इसको भी यहाँ पर सोल्डर कर दूंगा। अच्छे से आपको इसको सोल्डरिंग करनी है फिर बाद में, वरना आपको ये प्रॉब्लम होगी। तो यहाँ पर friends अब यहाँ पर ये सर्किट जो है बन करके रेडी हो चुका है। अब मैं आपको इसमें power supply दिखाता हूँ। और friends यहाँ पर मैंने इसमें जो है एक वायर कनेक्ट कर लिया एसी की तरफ और यहाँ पर एक प्लग। तो इसको मैं यहाँ पर लगाऊंगा और स्विच ऑन करूंगा तो यहाँ पर जो एलईडी है हमारी वो ग्लो होना स्टार्ट हो जाएगी। तो स्विच मैंने प्लग लगा दिया है, अभी स्विच में यहाँ पर ऑन करूँगा। उससे पहले मैं मल्टीमीटर को 20 वोल्ट पर सिलेक्ट कर दे रहा हूँ। यहाँ पर मैंने जैसे ही स्विच ऑन किया तो यहाँ एलईडी जो है वो ग्लो कर रही है, ठीक है, काफ़ी अच्छी तरीके से एलईडी ग्लो कर रही है। और नेगेटिव पे नेगेटिव और पॉजिटिव पे पॉजिटिव लगाता हूँ तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो 13.33 वोल्ट यहाँ पर आ रहे हैं। तो friends यानी कि 12 वोल्ट से ज़्यादा आ रहा है और एकदम safe है, आपको करंट वगैरह कुछ नहीं लगेगा, ठीक है। यहाँ पर मैंने आपको इसको टच करके दिखा दिया है और अभी मैं वायर भी अभी आपको टच करके दिखाऊंगा। और यहाँ पर friends मैंने एक बॉक्स बना लिया जिससे कि इसका जो लुक है वो थोड़ा अच्छा लगे। इसको मैं इसके अंदर रखूँगा। तो friends अगर मैंने बॉक्स बना करके नहीं दिखाया वरना वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाती। तो बॉक्स मैंने बस ऐसे ही बना लिया है, आप लोग बना सकते हो, बॉक्स बनाना तो ईजी है। यहाँ पर मैं डबल साइडेड टेप का यूज़ कर रहा हूँ, तो इसको मैं Transformer के नीचे लगा दूंगा इस तरीके से और इसको मैं चिपका दूंगा इसके नीचे। Friends मैं यहाँ पर फेविक्विक का यूज़ नहीं कर रहा हूँ क्योंकि फेविक्विक से इतना अच्छे से नहीं चिपकता है। और डबल साइड टेप जो होती है friends वो काफ़ी ज़्यादा हार्डली चिपकाती है, आसानी से छूटता नहीं है। और जो capacitor उसके नीचे friends मैं डबल साइड टेप लगा करके इसको भी इसके अंदर चिपका दूंगा इस तरीके से। अब friends आप लोग सोच रहे होंगे कि यार ये जो बल्ब है इसकी लाइट कहाँ से आएगी, तो बस फिक्र मत कीजिए, मैं बताऊंगा, देखते रहिए video को। तो यहाँ पर friends मैंने एक होल किया है और यहाँ पर मैंने इसको जो एलईडी को यहाँ निकाल दूंगा। Friends मैंने होल एकदम बिल्कुल हिसाब से किया है जिससे कि एलईडी जो है वो हमारी ज़्यादा बाहर इससे नहीं निकले, ठीक है, बिल्कुल इसके इक्वल ही हो। और यहाँ पर एक होल में और छोटा सा होल और करूँगा जिससे कि हम जो कि वायर हैं friends जो capacitor वाले पॉइंट थे उस पर मैंने दो वायर और कनेक्ट कर दिए हैं जिससे कि हम power supply लेंगे, क्योंकि capacitor तो अंदर हो जाएगा। और यहाँ पर friends मैं सोल्डरिंग आयरन से एक कट ही लगा दूंगा, ठीक है, जिससे कि हम डीसी वाले वायर जो है इनको निकाल सकते हैं। तो इन दोनों वायर्स को सबसे पहले मैं इसके अंदर से निकाल लूँगा। तो यहाँ पर इस तरीके से। अब friends काफ़ी टाइम हो गया यार बोलते बोलते मेरा भी मुंह जो है दुखने लग गया है। तो लेकिन friends यार क्या करें, बोलना पड़ता है, समझाना पड़ता है भाई कि भी, क्योंकि लाइट का काम है, किसी को करंट वगैरह लग सकता है। लेकिन यार friends कुछ लोग बोलते हैं कि भाई आप ज़्यादा बोलते हो। तो friends अगर मैं ज़्यादा बोलता हूँ तो आगे से आप बताइए मुझे, मैं आगे से जो है video में अपनी आवाज़ नहीं डालूंगा, सॉन्ग वगैरह लगा दूंगा। कुछ लोग बोलते हैं कि भाई आप बहुत ज़्यादा बोलते हो, लेकिन friends समझाना पड़ता है यार, क्योंकि रिस्क का काम है जो डायरेक्ट इलेक्ट्रिसिटी का। तो यहाँ पर friends मैंने इसको बंद करके 12 वोल्ट power supply भी लिख दिया है और इस प्लग को मैं यहाँ पर लगाता हूँ और स्विच को ऑन करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर एलईडी जो है वो ग्लो हो गई है। अब friends यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर इसका जो स्पार्क है। तो यहाँ पर friends लाइट है, इस वजह से कुछ स्पार्क इसका ज़्यादा नहीं दिख पा रहा है, थोड़ा बहुत स्पार्क दिख रहा है। यहाँ पर आप अगर गौर से देखोगे तो थोड़ा बहुत स्पार्क आपको दिख जाएगा। लाइट की वजह से friends ज़्यादा स्पार्क नहीं दिख रहा। और friends यहाँ पर यार करंट भी नहीं मारेगा, बिल्कुल safe है। और यहाँ पर friends मैंने एक 12 वोल्ट की एलईडी ले ली है, इसको मैं आपको यहाँ पर ग्लो करा के दिखाता हूँ कि कितनी अच्छे से वर्क करती है। तो यहाँ पर मैं इसके वायर जैसे कनेक्ट करता हूँ तो ये एलईडी जो है वो ग्लो करना स्टार्ट हो जाती है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कि यार ये कितनी अच्छे से वर्क कर रही है, यार काफ़ी ज़्यादा अच्छे वर्क कर रही है। और यहाँ पर friends आप लोग इसकी लाइट भी देख सकते हो और यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा अच्छे वर्क कर रही है friends. Transformer वगैरह के रेट अगर आपको देखने हैं तो वहाँ पर रेट मैंने दिखा दिए हैं, जो कि मैंने ऑफलाइन परचेज़ किए हैं। ऑनलाइन friends आपको थोड़े बहुत इससे महंगे मिल सकते हैं। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी चीज़ों का मिल जाएगा, वहाँ जा कर के परचेज़ कर लेना।
तो friends बस यार यही थी वीडियो। वीडियो आपको कैसी लगी यार कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर से बताना। और friends अगर आपका कोई टॉपिक हो तो आप भी उस टॉपिक को मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हो, आपके भी उस टॉपिक पर मैं वीडियो बना दूंगा, ज़रूर से बनाऊंगा। चाहे वीडियो friends थोड़ी सी लेट हो सकती है लेकिन यार वीडियो ज़रूर से आ जाएगी। तो friends मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टाटा, सी यू.